ये लिखा हुआ है 0.0016 और इसकी पावर है वन बाय फोर। कभी भी पावर फ्रैक्शन में आ जाए तो आपको पहले से एक हिंट अवेलेबल है, ठीक है, मतलब पहले से समझ जाओगे आपको कुछ ना कुछ दे रखा है। तो अगर पावर वन अपॉन फोर है तो मैं क्या समझूंगा कि ये जो नीचे फोर है ये मुझे बता रहा है कि अंदर जो नंबर है, मतलब ये जो नंबर है ये किसी न किसी की पावर जो है वो कितनी बनाएगा, फोर बनाएगा। किसी न किसी की पावर क्या बनाएगा, फोर। ये डायरेक्ट कर सकते हो ऐसे। तो मैं क्या कर सकता हूं, देखो पहले इसका पॉइंट हटा देता हूं। पॉइंट हटाने से नंबर हो गया सोलह। जो बच्चे डायरेक्ट करना चाहे वो कर सकते हैं, डायरेक्ट करना चाहे वो कैसे करेंगे, सोलह जो है वो दो की घात चार होता है और पॉइंट का लग रहा है तो पॉइंट लग रहा है एक दो तीन चार, चार नंबर चार डिजिट का पहले, तो चार डिजिट से पहले पॉइंट आ रहा है तो इसका मतलब आंसर में भी पॉइंट आएगा आएगा। तो अभी मैं पूरा करके बता देता हूं, यहां देखो, वरना जो डायरेक्ट करना चाहे उनके लिए मैं कह रहा था तो वापस बोल देता हूं। डायरेक्ट करने वाले ऐसा लिख सकते हैं दो और यहां पर पॉइंट है चार, मतलब ये वाला पॉइंट, इसकी ये घात है चार और इसके ऊपर जो लिखा हुआ है वो है एक बटा चार, तो चार से चार कट गया, मतलब इस सवाल का आंसर आएगा पॉइंट टू आएगा। अब अपन पूरा करते हैं, देखो पॉइंट हटाएंगे तो पॉइंट हटाएंगे तो एक दो तीन चार, मतलब नीचे चार जीरो आएगी। उसके बाद सोलह, सोलह को क्या लिखूंगा, दो की घात चार, और यहां पर जितनी जीरो हो उतनी घात, तो एक दो तीन चार, चार जीरो है तो दस की घात चार, ठीक है। आगे दोनों की पावर सेम, जब पावर सेम हो ऊपर नीचे तो उस पावर को एक बार ब्रैकेट के बाहर लिख दो, बाहर की तरफ, ताकि दोनों के है तो सेम ही है। आगे अब क्या होगा, तो यहां से होगा दो बटा दस, तो दो से दस काट दो या दस से दो, तो दस से दो भाग लगाओ, तो दस से दो भाग लगाने का मतलब पॉइंट दो, और पॉइंट दो की घात चार आ गया। ये हो गया पॉइंट दो की घात चार। अब इसके ऊपर लिखा हुआ है कितना, तो ऊपर लिखा हुआ है कितना, एक बटा चार, तो यहां से ये और इसके ऊपर घात है एक बटा चार, ठीक है। तो घात के ऊपर घात का आपस में क्या हो जाएगा, तो घात के ऊपर घात का आपस में गुणा कैंसल, तो इस सवाल का जो आंसर है वो आंसर कितना हो गया, जीरो पॉइंट टू। ये हुआ इस सवाल का फाइनल आंसर। क्लियर? तो ये था कि आप पूरा करना चाहो तो ऐसे करो, नहीं करना चाहो तो सीधा शॉर्ट में ऐसे कर सकते हो। डन। चलो अब है इसमें x का आंसर निकाला, x का आंसर क्या है, तो देखो इस सवाल की क्या हिंट है, पहले हर सवाल को देखो और सवाल को देख के उसकी हिंट समझो वो कहना क्या चाह रहा है। तो यहां देखो किसका आंसर निकाला, सबसे पहले ये चेक कर लो। यहां है आंसर हमें निकालना x का, x कहां लिखा हुआ है, तो हम दो चीजें पढ़ रहे हैं, एक तो पढ़ रहे हैं बेस आधार और इसके ऊपर क्या है, पावर, पावर मतलब घात। तो आपको जब भी कोई सवाल आएगा हमेशा इन दोनों में से कोई एक ही पूछेगा, या तो आधार पूछेगा या घात पूछेगा या इसके पूरे की वैल्यू पूछेगा, ये चीजें हो सकती है। तो अभी क्या पूछ रहा है, घात पूछ रहा है। तो दोस्तों ध्यान रखना, अगर कभी भी किसी घात का आंसर निकालना हो पावर का, तो वो तभी पॉसिबल है जब इधर का बेस और इधर का बेस सेम हो। ये अच्छे से राइट डाउन कर देना, ठीक है, लिख देना अच्छे से कि कभी भी किसी घात का आंसर निकालना हो तभी पॉसिबल है, तभी आएगा जब आधार क्या हो, समान हो। तो हमें यहां इस सवाल में क्या हिंट मिल जाती है, तो हमें यह हिंट मिलती है कि इधर का आधार है दो, तो इधर भी पूरे सवाल का आधार हमें कितना बनाना पड़ेगा, दो। तो इधर और उधर आधार समान, तो घातें समान होती है। क्लियर सबको? तो चलो शुरू करते हैं। यहां ऑलरेडी दो है, कुछ नहीं करना है। सेकंड, सेकंड चार है, तो मैं इस नंबर को तोड़ दूंगा ताकि इसको छोटा करें। तो चार को क्या लिख सकते हैं, दो का स्क्वायर लिख सकते हैं। कभी भी किसी नंबर को जब आप तोड़ते हो तो उसे हमेशा ब्रैकेट में लिखना। तो चार को मैंने तोड़ के क्या लिख दिया, दो का स्क्वायर, तो छह का ऊपर क्या है, छह। फिर आठ, आठ को ब्रेक करो, आठ को तोड़ो, तो आठ को ब्रेक करने पर यह हो गया दो का क्यूब, तो आठ उठता दो का क्यूब और इसके ऊपर है दो, ऐसे। तो जब भी कोई सवाल है उसके हिंट को पकड़ो, तो वो कह रहा है बेस दो होना चाहिए। अब देखो हमने सब जगह बेस दो बना लिया। अब आगे क्या करेंगे, टू की पावर फोर है, मल्टीप्लाई, यहां देखो पावर के ऊपर पावर, घात के ऊपर घात का आपस में करेंगे गुणा, ये हो गया बारह, घात के ऊपर घात का आपस में करेंगे गुणा, ये हो गया छह, हो गया यहां सब तरफ। अब देखो आगे, यहां का बेस टू, यहां का बेस टू, यहां का बेस टू, बीच में क्या चल रहा है, मल्टीप्लाई। तो अगर आधार समान हो और सबके बीच में गुणा है, मल्टीप्लाई हो, तो घातें जुड़ जाती है, तो ये घातें जुड़ जाती है। तो यहां हो गया छह चार दस और बारह, तो दस और बारह कितना, बाईस, इसका मतलब टू का पावर ट्वेंटी टू। और सामने जो है, सामने वाले को अब उतारते हैं, यहां पे ये लिखा हुआ है टू की पावर एक्स। तो यहां से हमें क्या पता चला कि आधार जो है, इधर का आधार और इसका आधार, आधार है समान, आधार समान होने पर घातें भी क्या होती है, समान। मतलब x की वैल्यू कितनी है, तो x की वैल्यू है ट्वेंटी टू।